स्वागत है आपका studyrule में। फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे भूमंडलीकृत विश्व का बनना, ठीक है। इसके बहुविकल्पी क्वेश्चन हमने लिए हैं, इसमें 19 क्वेश्चन हैं आपके, ठीक है, सामाजिक विज्ञान के। ये सारे जितने भी क्वेश्चन हैं आपके बहुविकल्पी क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है, और ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के बने हुए हैं सारे, ठीक है। तो आप लोग इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, ठीक है, पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। तो पहला वाला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए पहला क्वेश्चन है जो आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन मतलब वनडे एग्जाम में ज़्यादातर पूछा जाता है, ठीक है। ये देखिए क्या है क्वेश्चन आपका कि मानव अधिकार दिवस किस दिन मनाया जाता है, ठीक है। तो मानव अधिकार दिवस किस दिन मनाया जाता है, तो आपके ऑप्शन चार दिए हैं, तो इसमें से जो करेक्ट आंसर है आपका दस दिसंबर होगा। कौन सा? ऑप्शन नंबर ग, ठीक है। ऑप्शन नंबर ग क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका दस दिसंबर। दूसरा क्वेश्चन देखेंगे। दूसरा क्वेश्चन है आपका कि विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ, ठीक है, की स्थापना कब की गई थी, ठीक है। तो कब की गई थी, आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इन चारों ऑप्शनों में से जो करेक्ट आपका आंसर है वो है आपका उन्नीस सौ पंचानवे। उन्नीस सौ पंचानवे ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर क वाला क्या हो जाएगा आपका करेक्ट हो जाएगा कि विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब की गई थी, तो उन्नीस सौ पंचानवे में की गई थी, ठीक है। देखेंगे तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, देखिए तीसरा क्वेश्चन है आपका कि सत्रह सौ पचासी ईस्वी में सूत काटने वाली नई मशीन का आविष्कार किसने किया, ठीक है। तो किसने किया था, आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है, हरप्रिप्स है, रिडले, स्टैनली और जोहन। तो इसमें से जो करेक्ट आपका आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर का हरप्रिप्स है आपका, ठीक है। तो सूत काटने वाली मशीन जो नई मशीन बनी थी उसका आविष्कार किसने किया था सत्रह सौ पचासी ईस्वी में, तो हरप्रिप्स ने किया था, ठीक है। इसका आंसर आपको पता चल गया। अब देखेंगे चौथा वाला क्वेश्चन। चौथा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि वह संक्रामक बीमारी जो यूरोपीय लोगों के साथ दक्षिण अमेरिका पहुंची थी, ठीक है। कोई एक बीमारी थी जो यूरोपीय लोगों के साथ दक्षिण अमेरिका तक पहुंच गई थी, ठीक है। तो ये वाला जो क्वेश्चन है आपका, इसके जो आपके ऑप्शन दिए हैं एड्स, प्लेग, चेचक और हैजा, तो इसका जो करेक्ट आंसर है उसका करेक्ट आंसर, करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका चेचक, ठीक है। आपका आंसर कौन सा हो जाएगा, चेचक, ठीक है। तो वह कौन सी बीमारी थी, तो वह चेचक थी, ठीक है, चेचक हो गई। आपका पांचवा नंबर क्वेश्चन देखेंगे। पांचवा नंबर जो क्वेश्चन है आपका, देखिएगा ध्यान से, क्या है कि आर्थिक मंदी का सर्वाधिक दुष्प्रभाव किस औद्योगिक देश पर पड़ा था, ठीक है। तो आर्थिक मंदी का सर्वाधिक दुष्प्रभाव किस देश पर पड़ा था, तो आपके चार ऑप्शन है जर्मनी, जापान, फ्रांस और अमेरिका, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है आपका, करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर घ आपका करेक्ट हो जाएगा, क्या, अमेरिका, ठीक है। आपका आंसर कौन सा हो जाएगा, अमेरिका, ठीक। अब देखेंगे छः नंबर क्वेश्चन। छः नंबर क्वेश्चन क्या है आपका, कि आर्थिक महामंदी का प्रारंभ किस वर्ष हुआ था, ठीक है, आर्थिक महामंदी का प्रारंभ किस वर्ष हुआ था, तो ये देखिए आपके 2020 में ये वाला क्वेश्चन पूछा भी गया है, ठीक है, तो आप लोग इसको अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा, ठीक है, कि आर्थिक महामंदी का प्रारंभ किस वर्ष हुआ था। तो आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं, इन चारों ऑप्शनों में से जो करेक्ट आंसर है वो है, वो है आपका ऑप्शन नंबर ग उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी, ठीक है। चार ऑप्शन कौन से, चारों ऑप्शनों में से उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में आर्थिक महामंदी का प्रारंभ हुआ था, ठीक है। इतना होगा छः नंबर क्वेश्चन। अब देखेंगे सात नंबर क्वेश्चन। देखिए सात नंबर जो क्वेश्चन कह रहा है आपका, सात नंबर जो क्वेश्चन है आपका कि भारत के अनुबंधित मजदूरों को निम्न में से किन देशों में ले जाया जाता था, तो किन देशों में ले जाया जाता था, तो ये आपके जो चारों ऑप्शनों हैं, जो चारों ऑप्शनों हैं, चारों ऑप्शनों सही है, मतलब कि आपका घ वाला सही है, मतलब सभी जितने भी ऊपर नाम दिए गए हैं, जो, जो जितने नाम दिए गए हैं वो सारे आपके Mauritius, Fiji, Ceylon, Malaya, Trinidad, Guyana, Suriname, ठीक है, तो ये सभी आपके ऑप्शन सही है, आपके मतलब घ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, उक्त सभी, ठीक है। अब देखेंगे आठ नंबर क्वेश्चन। आठ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका कि रिंडर पेस्ट क्या था, ठीक है, मछली रोग था, पुरुष रोग था, पशु रोग था या स्त्री रोग था, ठीक है। तो इन चारों ऑप्शनों में से जो करेक्ट आंसर है आपका वो है आपका ऑप्शन नंबर ग, पशु रोग, ठीक है। रिंडर पेस्ट क्या था आपका कि पशु रोग था, ठीक है। तो आप देखेंगे नौ नंबर क्वेश्चन। यदि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिएगा और आप मेरे चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखेंगे गैट की स्थापना कब हुई थी, तो देखिए गैट जो थी आपका नौ नंबर जो ऑप्शन है, <clears throat> नौ नंबर क्वेश्चन है जो, उन ऑप्शनों में से कौन सा वाला करेक्ट सही है वो है हम लोगों का जब देश आज़ाद हुआ था पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, तो उन्नीस सौ सैंतालीस वाला ऑप्शन ये क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। तो गैट की स्थापना कब हुई थी, तो उन्नीस सौ सैंतालीस में, ठीक है। कोई चीज़ को आप रिलेट करके याद करेंगे तो वो आप, वो आपको ज़्यादातर ज़्यादा मतलब टाइम तक दिमाग में रहता है, ठीक है। अब देखेंगे दस नंबर क्वेश्चन, ठीक है। दस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि क्रिस्टोफर कोलंबस, मतलब क्रिस्टोफर उसका पूरा नाम है, मतलब कोलंबस आप समझिए, कोलंबस गलती से जिस अज्ञात महाद्वीप में पहुंच गया था उसका नाम क्या था। देखिए कोलंबस आया था भारत की खोज करने के लिए, लेकिन खोज कर दिया किसका, अमेरिका का। लेकिन वास्को डी गामा अमेरिका की खोज करने आया था, लेकिन खोज कर दिया भारत का, ठीक है। तो ये आपको बुक में पढ़े भी होंगे आप लोग, ठीक है। तो गलती से पहुंच गया था, उसका क्या नाम था, तो गलती से कोलंबस कहाँ पहुंच गया था, अमेरिका ही नहीं पहुंचा था, उसको वो आने वाला था लेकिन भारत, लेकिन आ गया कहाँ पे, अमेरिका में। तो ये आपका ऑप्शन नंबर ख क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ख अमेरिका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखेंगे। ग्यारह नंबर जो क्वेश्चन है आपका देखिए ग्यारह नंबर जो क्वेश्चन है, अमेरिका के किस क्षेत्र को सोने का शहर कहा जाता है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आप हॉलीवुड मूवी देखेंगे तो उसमें भी आपको मिलेगा एल डोराडो की, ठीक है, एल डोराडो। एल डोराडो एक जगह है जिसे अमेरिका अमेरिका के सोने का शहर कहा जाता है एल डोराडो को, ठीक है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन आपको हो गया करेक्ट। आप देखेंगे बारह नंबर क्वेश्चन, ठीक है, जल्दी जल्दी क्वेश्चन देख लिए, देख लेंगे क्योंकि कोई टाइम वेस्ट करने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। के, केनाल कॉलोनी किसे कहा जाता था? ठीक है, केनाल कॉलोनी किसे कहा जाता था? व्यापारियों के निवास क्षेत्र को, अधिकारियों के निवास क्षेत्र को, मजदूरों के आवासीय क्षेत्र को, नहर के किनारे बसने वाले लोगों की कॉलोनी को, तो किसे कहा जाता था? इन चारों ऑप्शनों में से जो करेक्ट है आंसर है वो आपका लास्ट वाला जो आंसर है, नहर के किनारे बसने वाले लोगों की कॉलोनी को केनाल कॉलोनी कहा जाता है, ठीक है, केनाल कॉलोनी कहा जाता है। तो ये आप लोग किसी चीज़ से रिलेट करके इसको याद कर सकते हैं। अब देखिए आपका अगला क्वेश्चन है, व्यापार अधिशेष से क्या तात्पर्य है? जो ये आपका तेरह नंबर क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपका ऑप्शन नंबर ग वाला सही हो जाएगा। वस्तुओं के आयात निर्यात के मूल्य का अंतर ही कहलाता है व्यापार अधिशेष, ठीक है। ये आपका एक तरह से परिभाषा भी है कि व्यापार अधिशेष, व्यापार अधिशेष क्या होता है, ठीक है। तो वस्तुओं के आयात निर्यात के मूल्य का अंतर ही व्यापार अधिशेष कहलाता है, ठीक है। तेरह नंबर क्वेश्चन समझ में आ गया। चौदह नंबर क्वेश्चन देखेंगे, ब्रेटन वुड्स व्यवस्था का आधार क्या था? ठीक है, ब्रेटन वुड्स व्यवस्था का आधार क्या था आपका कि एक व्यापारिक समझौता था, विश्व में शांति व्यवस्था, निश्चित विनिमय दर या विश्व बैंकिंग व्यवस्था, ठीक है। तो चौदह नंबर का जो क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है आपका निश्चित विनिमय, ठीक है। आपका ऑप्शन नंबर का क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर का निश्चित विनिमय दर, ठीक है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखेंगे, पंद्रह नंबर क्वेश्चन जो है आपका देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे हमने पढ़ भी लिया था। एक पहला वाला जो क्वेश्चन था हम लोगों का कि विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुआ था, ठीक है। तो कब हुआ था, उन्नीस सौ पंचानवे में। कब हुआ था आपका, ये भी आप लोग याद रखिएगा, उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में, उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में। लेकिन अब पूछ रहा है क्या कि विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कहाँ पर हुई थी। अब यहाँ पर पूछा कि कहाँ हुई थी और कब हुई थी। देखिए इससे जो क्वेश्चन बनता है ये लॉन्ग क्वेश्चन बनता है इससे, ठीक है। तो आप लोग यदि छोटे को मान लीजिए हमको लॉन्ग क्वेश्चन याद नहीं है तो छोटे मान लीजिए दो, दो क्वेश्चन आपको तो याद हो गया ना कि कब हुआ था और कहाँ हुआ था, तो आप तो कुछ भी तो लिख सकते हैं लॉन्ग वाले क्वेश्चन में, ठीक है। तो आप छोटे क्वेश्चनों से बड़े क्वेश्चन बना सकते हैं आसानी से, ये एक चीज़ है, ठीक है। तो आप लोग क्या करेंगे कि बहुविकल्पी क्वेश्चन से भी लॉन्ग क्वेश्चन आपको तैयार कर सकते हैं, आराम से कर सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग बहुविकल्पी को भी ध्यान से पढ़िएगा। तो विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कहाँ पर हुई थी, तो जो इन चारों ऑप्शनों में से जो न्यूयॉर्क, वाशिंगटन, जिनेवा, ऑस्ट्रिया, तो इनमें से कौन सा करेक्ट हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका जिनेवा, आपका ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा करेक्ट, ठीक है। कौन सा, जिनेवा, ठीक है। जिनेवा क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन देखेंगे, देखिए सोलह नंबर जो क्वेश्चन है, जीतने के लिए स्पेनिश सेनाओं द्वारा प्रयोग किया जा किया जाने वाला सबसे शक्तिशाली हथियार कौन सा था? तो ये देखिए जो इसका करेक्ट आंसर जो है आप लोग समझ नहीं पाएंगे कि कौन सा क्वेश्चन का आंसर हो सकता है। जो आप नहीं सोचेंगे वही वाला होगा। कौन सा होगा? आपका कीटाणु होगा। कीटाणु कोई सोच नहीं सकता है कि कीटाणु हो सकता है, ठीक है। तो ये इसी का जो आंसर है आपका कीटाणु हो जाएगा, ठीक है। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका सत्रह नंबर क्वेश्चन। सत्रह नंबर जो क्वेश्चन है आपका क्या कह रहा है कि वह उद्योगपति जिसने 1920 के दशक में लागत को कम करने का निर्णय किया, निर्णय किया किसने किया था? तो आपके जो ऑप्शन नंबर चारों में से कौन सा वाला हो जाएगा? वो हो जाएगा आपका हेनरी फोर्ड। हेनरी फोर्ड आपका ऑप्शन नंबर का क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 1920 के दशक में लागत को कम करने का निर्णय किसने लिया था? तो हेनरी फोर्ड ने लिया था, ठीक है। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन देखेंगे। अट्ठारह नंबर जो क्वेश्चन है आपका कि I am F, ठीक है, I am और एफ, I am F और विश्व बैंक ने कब से औपचारिक रूप से कार्य प्रारंभ किया था? तो ये भी उसके इसका आंसर वही होगा जब हम लोगों का देश आज़ाद हुआ था। कब आज़ाद हुआ था? तो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस आप लोग याद करेंगे, ठीक है, उन्नीस सौ सैंतालीस। I am F और विश्व बैंक ने कब से औपचारिक रूप से कार्य प्रारंभ किया था? तो उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी से, ठीक है। अब देखेंगे उन्नीस नंबर क्वेश्चन। उन्नीस नंबर क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा। निम्न में से किन राष्ट्रों को मित्र राष्ट्रों में शामिल किया गया था? मित्र राष्ट्र आप समझ रहे होंगे, आप यदि क्रांति पढ़े होंगे तो कि निम्न में से किन राष्ट्रों को मित्र राष्ट्रों में शामिल किया गया था। तो उन्नीस नंबर का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ख, ऑप्शन नंबर ख, ब्रिटेन, फ्रांस और रूस, ब्रिटेन, फ्रांस और रूस, ठीक। तो ये आपके थे उन्नीस, उन्नीस क्वेश्चन आपको। यदि आप लोगों को ये अच्छा लगता है वीडियो तो क्या कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा एक, और आप मेरे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ चैनल को क्या कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।